Hello guys, welcome to my YouTube channel medrenal with dialysis. जैसे कि आप सभी को पता है, इससे पहले के वीडियो में मैंने emergency drug बताया। emergency drug में बहुत सारी मेडिसिन्स थी जिसका लिस्ट मैंने पहले के वीडियो में बताया हुआ है। अगर वो लिस्ट आपको जाननी है तो आप पहले के वीडियो को देखें, उसका डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है। आज हम बचे हुए ड्रग को डिस्कस करेंगे कि उनका यूजेस क्या होता है, sideeffect क्या होता है और किस डोज में हम देते हैं। जनरली क्या होता है, इमरजेंसी इनकेस ऐसा नहीं है कि एकदम इमरजेंसी होगा तभी हम मेडिसिन्स को देंगे। ड्यूरिंग Dialysis क्या होता है, बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस हो जाते हैं जैसे फीवर, वॉमिटिंग। तो इन सब में हमें कैसे मेडिसिन देना है, कितने डोज में देना है, उसको हम देखते हैं। पहला हम देख लेते हैं paracetamol. ये तो सभी को पता है कि paracetamol कब यूज़ करेंगे, जब फीवर होगा या हेडेक होगा उस टाइम पे। ये कौन से कैटेगरी में आता है ये जानते हैं। ये analgesic antipyretic with poor inflammatory action देता है, ठीक है। ये ओवर द काउंटर ड्रग है, ऐसा बुक्स में लिखा हुआ है, लेकिन रिसेंटली न्यूज़ आया था कि इसे ओवर द काउंटर ड्रग से हटा दिया गया है, ये प्रिस्क्रिप्शन ड्रग हो चुका है अब। एनाल्जेसिक नेफ्रोपैथी ये क्या होती है, अब मैंने इसको paracetamol में क्यों बताया है। देखो जनरली जनरली क्या होता है, नॉर्मल कोई इंसान है, अब कुछ भी चीज़ होता है तो हम क्या करते हैं, paracetamol ले लेते हैं। तो अगर बहुत ज़्यादा हम paracetamol लेते हैं तो उससे क्या होती है, हमारी जो किडनी रहती है वो श्रिंक होती है, मतलब सिकुड़ते जाती है, और जो कंसनट्रेटिंग एबिलिटी रहती है तो किडनी को फ़िल्टर का कंसंट्रेशन रहता है वो भी कम होते जाता है, जिससे कि रेनल फिब्रोसिस होता है। और रीनल फिब्रोसिस होता है तो उससे क्या होती है, पैपिलरी नेक्रोसिस, ये सारे प्रॉब्लम्स होते हैं। तो हमें बहुत ज़्यादा, मैं हमेशा बोलती हूँ कि पेन किलर्स को यूज़ नहीं करना है, इससे हमारी किडनी में बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ता है। हैवी इंजेक्शन कोई भी मेडिसिन नहीं लेनी है। अब सेकेंड हम देखते हैं, ये आप देख सकते हैं, ये है ondensetron. ये बहुत सारे ब्रांड नेम होते हैं इसके, लेकिन हमें याद रखना है इसका फार्मूला क्या है, ondensetron. Ondensetron को ये कब हम यूज़ करते हैं, जब वॉमिटिंग होती है या वॉमिटिंग जैसी लगती है, जिसको हम नोज़िया बोलते हैं, उस टाइम पे हम इसका यूज़ करते हैं। ये कौन सी कैटेगरी में आती है, एंटी इमेटिक। देखो हमें सारी मेडिसिन हम क्लिनिकली जाते हैं तो हमें पता होती है कि कब क्या देना है, लेकिन हमें ये दिमाग में होना चाहिए कि कौन-कौन से कैटेगरी में कौन सी मेडिसिन आती है। डोसेस क्या होता है, four M G to eight M G हम दे सकते हैं। sideeffect क्या हो सकता है, हेडेक हो सकता है, एब्डोमिनल डिस्कम्फर्ट हो सकता है या तो कॉन्स्टिपेशन का प्रॉब्लम भी हो सकता है, ठीक है। और तीसरा हम देखते हैं, ये आप देख रहे हैं फ्यूरेसेमाइड, लेसिक्स नाम तो आप सुना होगा, है ना। लेसिक्स क्या है, उसका ब्रांड नेम है। इसका फॉर्मूला क्या है, फ्यूरेसेमाइड। फ्यूरेसेमाइड एक प्रकार का डायरेटिक्स है। अब डायरेटिक्स का यूज़ किस में करते हैं, जब किसी को यूरिन नहीं हो रहा होता है या बहुत ज़्यादा एडिमा रहता है तो यूरिन को, जो यूरिन का फ्लो है उसको इंक्रीज़ करने के लिए हम डायरेटिक्स का यूज़ करते हैं। तो डायरेटिक्स के तीन टाइप्स होते हैं, क्या-क्या टाइप्स होते हैं वो मैंने उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है, वो आप देख सकते हैं। फ्यूरेसेमाइड जो होता है ये हाई सीलिंग डायरेटिक्स होता है। यूजेस किस में होता है, renal oedema, hypertension, pulmonary oedema. को हाइपरटेंशन में क्यों यूज़ कर रहे हैं, जब हम लेसिक्स देते हैं तो फ्लूइड क्या होता है, रिमूवल होता है यूरिन के थ्रू। तो फ्लूइड रिमूवल होगा तो जाहिर सी बात है फ्लूइड रिमूवल होगा तो ब्लड प्रेशर क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, है ना। ये फर्स्ट हुआ। रीनल एडिमा जब पैरों में, पेडल में या पूरे बॉडी में स्वेलिंग रहेगी, पल्मोनरी एडिमा होगा, उस टाइम पे भी हम फ्यूरेसेमाइड को देते हैं। इसका डोसेज 20 एम जी पर 2 एम एल, जैसे मैंने भी बताया, तो 2 एम एल में कितना हुआ, 40 एम जी हुआ, है ना। इसका sideeffect क्या क्या हो सकता है, हाइपोकैलेमिया हो सकता है। हाइपो मतलब कम, कैलेमिया मतलब पोटेशियम, तो पोटेशियम की मात्रा हो सकती है। क्यों? क्योंकि वो यूरिन से पास आउट हो जाएगा, इसलिए हाइपोकैलेमिया हो सकता है, हाइपोनेट्रेमिया हो सकता है, हाइपर यूरिसेमिया हो सकता है, एलर्जिक मैनिफेस्टेशन मतलब रैशेस की प्रॉब्लम आ सकती है पेशेंट को, जीआईटी और सीएनएस सेंट्रल नर्वस सिस्टम से रिलेटेड कुछ डिस्टर्बेंस हो सकते हैं। लेसिक्स को हमें ध्यान रखने की किस में नहीं देना है, जैसे किसी पेशेंट किडनी की बीमारी है, अब किडनी की बीमारी है और उसको बिल्कुल भी यूरिन आउटपुट नहीं हो रहा है, उस टाइम पे हमें लेसिक्स नहीं देनी है। ये कोई भी मेडिसिन हो हमें बिना डॉक्टर या कंसल्टेंट के ऑर्डर के बिना नहीं देना है। मैं हर ऑर्डर में बोलती हूँ, हर वीडियो में बताती हूँ कि कोई भी मेडिसिन्स को हमें बिना डॉक्टर या कंसल्टेंट के पूछे बिना नहीं लेनी है। चौथा हम देखते हैं ट्रामाडोल। ट्रामाडोल हाइड्रोक्लोराइड ये जो है, है ना, ये 50 एम जी में आता है, पर एम एल में ये 50 एम जी होता है, यानी टोटल 2 एम एल है तो 100 एम जी होगा, है ना। ट्रामाडोल क्या होता है, एनाल्ज-, ओपॉइड एनाल्जेसिक कैटेगरी में आता है, ठीक है। ट्रामाडोल देखो एनाल्जेसिक में आ रहा है, मतलब कि ये क्या करेगा, पेन रिलीफ है, पेन को रिलीफ करेगा। मोस्टली क्या होता है, Dialysis के टाइम पे चेस्ट पेन होता है या हम प्लाज्मा फेरेसिस जब करते हैं उस टाइम पे कभी-कभी क्या होता है, सीने में दर्द होता है, तो उस टाइम पे हम क्या करते हैं, ट्रामाडोल देते हैं, तो ये पेन को रिलीफ करने में काम आता है। sideeffect ये हो सकता है डिजीनेस, नोजिया, माउथ ड्राई हो सकता है, स्लीपीनेस, क्योंकि क्या है, एनाल्जेसिक है, है ना।
और स्वेटिंग, ये सारे आ सकते हैं, तो उस टाइम पे घबराना नहीं है। सोडियम वेल्पोरेट और ये क्या है, हाइड्रोकॉर्टिसोन, है ना। सबसे पहले मेडिसिन्स का ना एक्सपायरी चेक करना होता है देने से पहले, ठीक है। तो पहले हम बात कर लेते हैं इंजेक्शन phenytoin sodium और सोडियम वेल्पोरेट। ये दोनों क्या है, एंटी इपिलेप्टिक और एंटी कन्वल्जन ड्रग है, जो किस में यूज़ होगा, देखो एंटी इपिलेप्टिक है, जाहिर सी बात है ये इपिलेप्सी या सीजर में उपयोग होगा इसका। मतलब क्या होता है, मिर्गी की जिसको परेशानी होगी, इस तरीके से झटके आएंगे, उस टाइम पे हम क्या है phenytoin sodium या सोडियम वेल्पोरेट का उपयोग कर सकते हैं। सोडियम वेल्पोरेट का मेनली बाइपोलर डिसऑर्डर में यूज़ किया जाता है, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं हिपेरिन। हिपेरिन का जनरली उपयोग, ये एक एंटीकोगुलेंट है जो कि dialysis में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है इसका। इसका पूरा जो वीडियो है ये मैंने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, अगर आपने नहीं देखा तो इसका जो लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन में है, एक बार ज़रूर देखें, ठीक है, कि हिपेरिन क्या होता है, कौन से पेशेंट को हम किस तरीके से देंगे। अभी तो मैं सिर्फ इतना ही बताऊंगी कि ये एंटीकोगुलेंट होता है जो कि dialysis के दौरान ब्लड को क्लॉटिंग होने से बचाता है। ये हाइड्रोकॉर्टिसोन है। हाइड्रोकॉर्टिसोन एक प्रकार का क्या होता है, ये स्टेरॉयडल ड्रग होता है, है ना। हाइड्रोकॉर्टिसोन सोडियम सक्सीनेट इसका पूरा नाम है। हाइड्रोकॉर्टिसोन का उपयोग हम किस में करेंगे, इसकी कैटेगरी मैंने बता दी है कि ये स्टेरॉयड होती है। ये क्या करता है, रैपिडली एक्ट करता है, शॉर्ट ड्यूरेशन में बहुत जल्दी काम करता है, मिनरलोकॉर्टिकॉइड्स में आता है ये। इसके यूजेस क्या होते हैं कि ये जैसे किसी पेशेंट को एलर्जी हो गया, तो एलर्जी हो गया तो उस टाइम पे हम हाइड्रोकॉर्टिसोन यूज़ कर सकते हैं। लेकिन कब यूज़ करते हैं, ड्यूरिंग Dialysis. जनरली इसका उपयोग acute adrenal adrenal insufficiency, chronic adrenal insufficiency, congenital adrenal hyperplasia, मतलब जितने भी एड्रिनल ग्लैंड जो होते हैं, किडनी के ऊपर एक ग्लैंड होती है जिसको सुप्रारीनल या एड्रिनल ग्लैंड बोला जाता है, अगर उसमें कोई प्रॉब्लम होती है, उसकी वजह से हमारी किडनी में प्रॉब्लम होती है, इन्फेक्शंस अगर है, है ना जनरली, तो उस टाइम पे हमें ये मेडिसिन नहीं देनी है। अगर हाइपरटेंशन, डायबिटीज़ मेलाइटस है उस टाइम पे भी हमें इग्नोर करना है। लेकिन ये पेशेंट के क्लिनिकली वे में डिपेंड करता है कि उस टाइम पे पेशेंट को क्या है, उसके हिसाब से हम हाइड्रोकॉर्टिसोन को देंगे। जनरली पेशेंट को Dialysis के टाइम पे ठंडी लगती है तो हम हाइड्रोकॉर्टिसोन का उपयोग करते हैं। पहले के वीडियो मैंने एविल और डेक्सामेथासोन बताया था, उसका भी उपयोग करते हैं। बस ध्यान हमें ये रखना है कि हाइड्रोकॉर्टिसोन को अगर पेशेंट को इन्फेक्शन है तो नहीं देना है, उससे ये और बढ़ जाता है।
अब देखते हैं इंजेक्शन नाइट्रोग्लिसरीन, एनटीजी बोला जाता है जिसको, ये एंटी एजाइनल ड्रग है और वोलाटाइल लिक्विड के फॉर्म में होता है, सबलिंगुअल रूट से दिया जाता है। बट ड्यूरिंग Dialysis हम इसका उपयोग क्यों करते हैं? चेस्ट पेन होता है, एंजाइना होता है या बहुत ज़्यादा बीपी बढ़ी होती है, है ना, पेशेंट की बीपी बढ़ी होती है, तब 0.5 या इन्फ्यूज़न से ही इसको दिया जाता है नाइट्रोग्लिसरीन को। इससे क्या होता है, बीपी कम होता है। देन हम देखते हैं trexenamic acid और midazolam, ये दोनों अलग-अलग कैटेगरी के ड्रग हैं। जैसे मैंने पहले बताया कि ड्रग को दे, देने से पहले हमें एक्सपायरी ज़रूर चेक कर लेनी है। midazolam, midazolam मिडास के नाम से भी आता है, वो उसका ब्रांड नेम है। ये एक प्रकार का सेडेटिव ड्रग है जो पेशेंट को इसलिए दिया जाता है, जैसे मान लो पेशेंट को कैथेटर डल रहा है, एच डी लाइन डल रही है, बट वो हमें बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं कर रहा है, बहुत ज़्यादा ही इरिटेटिव पेशेंट है, उस टाइम पे midazolam का हम ड्यूरिंग डायलि मतलब ड्यूरिंग Dialysis तो नहीं बोल सकते, कैथेटर लगाने के टाइम हम यूज़ कर सकते हैं क्योंकि ये सेडेटिव ड्रग है, है ना। दूसरा होता है trexenamic acid. Trexenamic acid का उपयोग हम कब करेंगे? जब हैवी ब्लीडिंग होगी, जैसे मान लो हिपेरिन दिया, हिपेरिन से बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो गई या कैथेटर से ब्लीडिंग हो रही है, तरीके से किसी भी रीज़न से ब्लीडिंग हो रही है, उस टाइम पे ब्लीडिंग को रोकने के लिए, हैवी ब्लीडिंग को रोकने के लिए हम trexenamic acid पेशेंट को दे सकते हैं। ये सारे ड्रग हमें डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन एडवाइस से ही यूज़ करना है, चाहे आप Dialysis में यूज़ करें, ICU में यूज़ करें या नॉर्मली कहीं भी यूज़ करें। थैंक यू गाइस। अब आज ये हमारा emergency drug वाला टॉपिक ख़त्म हुआ। आप सब कमेंट बॉक्स में बताइए कि ये वीडियो मेरा कैसा लगा और नेक्स्ट टॉपिक आपको कौन सा चाहिए उस पर भी कमेंट करिए ताकि मैं आगे इसके वीडियो बना सकूं। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियोस को शेयर करना ना भूलें। Thank you guys.